हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर एक अनदर वीडियो। Q1 के रिजल्ट आ रहे हैं 2021 के, उसमें से Axis Bank की बात करेंगे। इसका भी रिजल्ट आएगा आने वाले दिनों में। काफ़ी इसमें एक्टिविटी होती है, काफ़ी ये तेज़ भी हो जाता है, पाँच पाँच परसेंट, दस दस परसेंट। और पिछला जो रेंज रहा था लगभग 370 से 460 के आसपास, और 460 को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। कुछ इसमें न्यूज़ें आ जा रही हैं बैंकिंग सेक्टर में, आप देख रहे हैं कि मोरेटोरियम के कारण जिनमें प्रेशर बना हुआ है और कोई ना कोई खबर आ जा रही तो उसके वजह से प्रेशर में है और नेक्स्ट सिक्स मंथ तक ये प्रेशर रहेगा। अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए। आप लोगों को इसी तरह से इंडिया का जो share market है, स्टॉक मार्केट है, उसका अपडेट, एनालिसिस सारा कुछ लेटेस्ट देने की कोशिश करते हैं। तो Axis Bank में ये है कि आने वाले नेक्स्ट थ्री मंथ में किस तरह का ये कारोबार करेगा वो रिजल्ट के हिसाब से देखेंगे, और जो लेवल्स, रेजिस्टेंस, सपोर्ट होते हैं उसको टेक्निकली देखेंगे। फिलहाल काफ़ी अच्छा ट्रेड भी कराता है, जो इसमें अगर काफ़ी लोगों का पसंदीदा स्टॉक भी है Axis Bank, तेज़ हो जाता है पाँच पाँच परसेंट, जब गिरता है तो गिरता भी बहुत तेज़ी से और बढ़ता भी बहुत तेज़ी से। और पिछले तीन महीने से लगभग 370 से 460 तक ये कारोबार किया इसने, और अप्रैल के महीने में ये 480 तक गया था। वो सारा कुछ डिस्कशन करेंगे। और इसमें HDFC vank का भी आ रहा है, और भी जो फाइनेंशियल स्टॉक्स हैं बड़े-बड़े उनके भी रिजल्ट आ रहे हैं। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, जो जिसमें आपने पोजीशन लिया है तो उसमें ध्यान रखिएगा। HDFC vank में ऐसा लग रहा है काफ़ी अच्छा रिजल्ट आ सकता है, वो काफ़ी तेज़ भी हो सकता है। और वही चीज़ अगर Axis Bank में होता है तो डेफिनेटली Axis Bank भी ऊपर का जो 480 नहीं जा पा रहा है ये जा जाएगा और उसके ऊपर 500 तक भी जा सकता है। अगर कुछ कमी पेशी होती है तो नीचे की तरफ आता है, जैसे आपने कुछ दिन पहले देखा होगा न्यूज़ की वजह से लगभग 330 तक आ गया, तो फिर वहाँ तक आ सकता है। उसमें घबराने वाली बात नहीं, अगर आपने लोअर लेवल पे ले, आपने लिया है तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बट ये है कि जो ट्रेड कर रहे हैं, मार्जिन में काम कारोबार करते हैं तो उनको दिक्कत होती है, उनको प्रॉब्लम होती है और उनके लिए मुसीबत होती है। तो फ्रेंड्स Axis Bank का इसमें अपडेट करेंगे और इसको जानेंगे कि किस तरह का कारोबार कर सकता है नेक्स्ट थ्री मंथ या सिक्स मंथ के लिए, क्योंकि रिजल्ट बहुत महत्वपूर्ण होता है। और Q1 का रिजल्ट आ रहा है इसमें से, और 21 जुलाई 2020 को इसका रिजल्ट आ रहा है। HDFC vank का भी रिजल्ट आ रहा है, और भी कंपनियां आ रही हैं जैसे hul का भी रिजल्ट रहेगा। तो आने वाले हफ्ते के लिए बड़ी हलचल रह सकती है, बड़ा उछाल भी रह सकता है कुछ शेयरों में। तो ध्यान रखिएगा जिस का रिजल्ट है, जिसमें आपका पोजीशन है, रिजल्ट को जानना बहुत ज़रूरी है। रिजल्ट को देखिए और उसी के अनुसार ट्रेड करिए। और जो बिना देखे ट्रेड करते हैं, थोड़ा रिजल्ट भी, रिजल्ट के बारे में भी जानकारी करिए, उसी के अनुसार आप ट्रेड करने की कोशिश करिए। कुछ ब्रोकरेज हाउसेस ने बताया कि लगभग 510 तक ये जा सकता है, अभी टेक्निकली देखेंगे। और इससे पहले काफ़ी दिन पहले वीडियो बनाया था तो लगभग 460 480 तक जाना चाहिए, बट ये 460 को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। तो देखना पड़ेगा, अगर Q1 में थोड़ा सा पॉजिटिव आता है, कोविड नाइन्टीन की ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, तो आपको ये स्टॉक ऊपर की तरफ जाता हुआ दिख सकता है। बट ये है कि आप तेज़ी में ले लेते हैं या फिर जब बढ़ जाता है उस वक्त ट्रेड करते हैं तो थोड़ा सा स्टॉप लॉस लगाने की कोशिश करिए उसी वक्त। अगर प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट लेने की कोशिश करिए। आइए टेक्निकल देखते हैं इसका और समझते हैं कि किस तरह का कारोबार कर सकता है। फाइनेंशियल रिजल्ट 21 जुलाई 2020 को है। To consider and approve the financial result for the period ended June 30 2020। देखिए Axis bank लिमिटेड का चार्ट लगा हुआ है और ये जो कैंडल्स हैं, मंथली कैंडल्स हैं, लंबे समय के लिए जो देखा जाता है चार्ट को, इसमें से मूविंग एवरेज को भी लगाया है और आरएसआई को भी लगाया है। और लगभग ये 280 से अब ऊपर की तरफ गया है, दो सौ, दो सौ अस्सी से 480 तक ये जब मार्च में गिरावट हुई थी तो वहाँ से बढ़ के ऊपर की तरफ गया है। तो अभी तक ये लगभग 2-3 महीना हो गया 488 को ब्रेक नहीं कर रहा है। उसका कारण ये है कि जो मोरेटोरियम बढ़ाया गया है, ईएमआई को बढ़ाया गया है। अब खबर ये आ रही है कि मार्केट में वो दिसंबर तक होगा, बट ये हफ्ते या अगले हफ्ते तक न्यूज़ आनी चाहिए आरबीआई के द्वारा कि उसको बढ़ाया नहीं जाएगा, तो डेफिनेटली स्टॉक ऊपर की तरफ जाता हुआ दिख सकता है। फिलहाल जो स्टॉक का रेंज होगा वो Q1 का रिजल्ट के हिसाब से होगा। अगर आपको स्टॉक देखिए आप पोजीशन में आप हैं लिए हैं या आपने लिया है Axis bank ऊपर के लेवल पे, तब तो होल्ड ही करना पड़ेगा। बट यहाँ पे जो ट्रेड कर रहे हैं अगर ऊपर की तरफ जंप करता है तो आपको उस जो सिचुएशन है उसके हिसाब से देखना चाहिए कि किस तरह से हमें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए या फिर अभी रुकना चाहिए। तो ऊपर का जो इसका 488, देखिए ये मूविंग एवरेज के हिसाब से 500 तक का है, 510, 516। अगर ये 480 और जो इसने हाई किया है, देखिए ये वाला कैंडल देख लीजिए आप, अब 480 से ऊपर क्लोजिंग देता है तब ये फिर यहाँ पर तक जाता हुआ दिख सकता है। आ, ये दो, आ, दो कारणों से हो सकता है। अगर 480 को ब्रेक करता है, फिलहाल तो 460 के ऊपर ही नहीं जा पा रहा है, 460 से ये नीचे जब भी ऊपर की तरफ जाता है तो कोई ना कोई खबर आ जाती है तो फिर नीचे की तरफ आता है। अभी फंड राइज की बात थी, फिर अभी आप देखना है कि मोरेटोरियम की बात आ गई, कोई ना कोई खबर आ जा रही है, तो उसके वजह से Axis bank ऊपर की तरफ नहीं जा पा रहा है। अब देखना पड़ेगा कि कितना ये प्रोविज़न करते हैं कोविड नाइन्टीन में, और इसमें थोड़ा सा अलर्ट रहिए, इसीलिए थंबनेल में लिखा है कि अलर्ट रहिएगा। और अगर जिन्होंने लोअर लेवल पे लिया है, अगर आपने 400 के आसपास लिया है, 370 पे लिया है, 350 पे लिया है, तो उनको कोई दिक्कत नहीं है। बट ये कि जो यहाँ पे ट्रेड करते हैं, जो तेज़ी में ट्रेड करते हैं इंट्राडे में काफ़ी, क्योंकि ये काफ़ी अप डाउन भी होता है Axis bank, इंट्राडे भी काफ़ी करते हैं, काफ़ी लोग जो है इसमें टिप्स भी देते हैं, तो थोड़ा सा जो समय देते हैं थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। और स्टॉक जब नीचे की तरफ होता है तब इसमें पोजीशन लेना चाहिए। अब देखिए इसका पूरे जुलाई के मंथ में जो इसका ट्रेड हो रहा है लगभग 400 से ऊपर की तरफ देखिए 458, 460 को ये ब्रेक नहीं कर पा रहा है। तो जो टेक्निकल थोड़ा सा समझते हैं तो अगर आपको लोअर लेवल पे ये मिलता है, लगभग आप मान के चलिए थ्री सेवेंटी या थ्री एट्टी के आसपास मिलता है तो तब वहाँ पे या फोर हंड्रेड के आसपास तब वहाँ पे बाय करिए और ऊपर का एक फोर सिक्सटी का और फोर सिक्सटी से ऊपर क्लोजिंग देता है। देखिए अभी कितना टाइम हो गया, ये आ, जो कैंडल है ये अप्रैल का है, मई जून जुलाई, तो तीन महीने से ये 460 ब्रेक नहीं कर पा रहा है, 480 की तरफ नहीं जा, जा पा रहा है। तो ये ध्यान रखिएगा। फिर अगले तीन महीने के लिए क्या होगा, ये Q1 का जो रिजल्ट आ रहा है, अगले तीन महीने के लिए क्या होगा, जो Q1 का रिजल्ट आ रहा है उसमें देखना पड़ेगा कि किस तरह से ये, उसमें देखना पड़ेगा कि किस तरह का रिजल्ट रहता है। अगर रिजल्ट में अच्छा रहता है, प्रॉफिट रहता है, कोविड नाइन्टीन की ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है क्योंकि एफ डीज़ भी आए हैं बैंक में और उसके हिसाब से अगर रहता है तो आपको उसका सिग्नल देखिएगा एच डी एफ सी में मिल जाएगा थोड़ा सा, बट ये है कि अलग अलग बैंक है, बट एक ट्रेंड सेट जैसा हो जाता है उसमें। अगर थोड़ा सा भी ठीक रहेगा तो आपको डेफिनेटली फिर 480 की तरफ जाता हुआ दिख सकता है। और लोअर लेवल पे एक 400 का स्टॉप लॉस लगाइए, जो भी ट्रेड कर रहे हैं उससे नीचे अगर ये गिरेगा तो लगभग 370 का अच्छा खासा सपोर्ट है, ये आपने नोट किया होगा, 370 से ये ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखता है। अब आरएसआई देखेंगे, अगर आप मंथली वाइज देखेंगे तो 38 के आसपास है, काफ़ी नीचे की तरफ है। और डेली वाइज में देखें तो आरएसआई लगभग देखिए, देखिए डेली वाइज में देखिए आरएसआई लगभग है 53 के आसपास, तो स्कोप तो है ही है। अब देखिए इसका हडल किस तरह का बना हुआ है, देखिए ये पिछले कुछ समय से यहाँ से ये गिरावट थी, ये कैंडल है डेली वाइज, अब नीचे की तरफ आया लगभग 460 से लगातार नीचे की तरफ आया, ये 400 के आसपास, वहाँ से फिर एक तेज़ी बनी, फिर इसमें गिरावट आई। अब भाई देखिए ये मूविंग एवरेज और लोअर लेवल का सपोर्ट बना हुआ है फोर ट्वेंटी के आसपास, फोर हंड्रेड के आसपास, फोर हंड्रेड के आसपास मान के चलिए। ऊपर की तरफ जो हडल बना हुआ है 440, तो दो तीन बार ये 440 के ऊपर गया बट 460 से ऊपर नहीं जा रहा है। तो ये ध्यान दो, ये लेवल ध्यान रखिएगा, अगर इनको ब्रेक करके 460 और 480 जो ऊपर के जो बुल हैं Axis Bank में, तो 460 और 480 के लेवल ध्यान रखिएगा। अगर इसके ऊपर अगर क्लोजिंग देता है तो 500 क्रॉस करके लमसम आप मान के चलिए जो अभी दिए मंथली वाइज करते हैं 510 और 530 तक जाता हुआ दिख सकता है। जो थोड़ा सा समय देते हैं तो ये ऊपर का लेवल लगभग 516 का दिखा रहा है। अगर रिजल्ट में थोड़ी थोड़ा सा अच्छा होता है तो इसी के आसपास तक के ये सारे हडल हैं, 516 का है, फिर ऊपर का लेवल है 540 और ऊपर का लेवल का है 600 के आसपास। तो ये तभी हो सकता है जब रिजल्ट में अच्छा खासा हो और मोरेटोरियम हटा दिया जाए, ईएमआई फिर से आप बैंक लें तो उसमें कितने अब एनपीएज हो वो देखना पड़ेगा। नेक्स्ट सिक्स मंथ तक दिक्कत रहेगी, आप लोगों को हर वीडियो बता रहे हैं, जो भी ट्रेड कर रहे हैं तो उसके हिसाब से आप ट्रेड करिए। और जो शॉर्ट टर्म के लिए करते हैं, जैसे दस दस परसेंट बीस परसेंट के लिए करते हैं तो लोअर लेवल पे 370 और 400 के आसपास आता है तो बाय करिए। और पुट एंड कॉल में स्पेशली जो करते हैं, देखिए पुट एंड कॉल में हो क्या, देखिए अभी लगभग आप दस हज़ार छः सौ से दस हज़ार आठ सौ के बीच निफ्टी को रखा, तो उसी के हिसाब से स्टॉक भी चल रहे हैं, बड़े स्टॉक, तो सारा प्रीमियम देखिए एक तरह से कम हो गया। थोड़ा सा पुट एंड कॉल में अपना सीखने की कोशिश करिए और तभी उसमें काम करिए। तो फ्रेंड्स ये Axis bank का कुछ पॉइंट्स है आप लोगों को बताना था और रिजल्ट आ रहा है, अलर्ट रहिए। और जिनका पोजीशन है लोअर लेवल पे उनको कोई दिक्कत नहीं, बट जो ट्रेड कर रहे हैं थोड़ा सा उनको जो है सावधान रहना चाहिए। आप लोगों को इसी तरह से इंडिया का जो share market है, स्टॉक मार्केट है, उसका अपडेट, एनालिसिस सारा कुछ लेटेस्ट देने की कोशिश करते हैं। अगर आपको ये YouTube channel India DhirajSingh देखना है तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करिए। फिर कोई नया वीडियो लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।